हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel D Saraswati academy में। मैं हूं आशीष राउत। आज के वीडियो में हम महान लेखक प्रेमचंद जी के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जीवन परिचय। नाम मुंशी प्रेमचंद्र, पूरा नाम धनपत राय, जन्म 31 जुलाई 1880, जन्म स्थल वाराणसी के लमही गांव में, मृत्यु 8 अक्टूबर 1936। पिता अजायब राय, माता आनंदी देवी, भाषा हिंदी व उर्दू, राष्ट्रीयता हिंदुस्तानी, प्रमुख रचनाएं गोदान गबन। मुंशी प्रेमचंद का जन्म एवं परिवार। मुंशी प्रेमचंद का जन्म बनारस के एक छोटे से गांव लमही में 30 जुलाई 1880 में हुआ था। मुंशी प्रेमचंद साधारण परिवार से ताल्लुक रखते थे। उनके दादाजी का नाम गुरु सहाय राय था, जो कि पटवारी के पद पर पदस्थ थे। उनके पिताजी का नाम अजायब राय था, जो कि एक पोस्टमास्टर थे, जिनका वेतन मात्र 25 रुपये प्रति माह था। बचपन से ही उनका जीवन बहुत ही संघर्षों के साथ गुजरा था। प्रेमचंद जब 8 वर्ष के थे तब एक बहुत ही गंभीर बीमारी के कारण उनकी माताजी का देहांत हो गया था। बचपन में प्रेमचंद को उनकी माँ का प्यार नहीं मिल पाया। प्रेमचंद के पिताजी सरकारी नौकरी में थे। उनका तबादला गोरखपुर हो गया था। वहां जाकर प्रेमचंद जी के पिताजी ने दूसरी शादी कर ली थी। सौतेली माँ ने प्रेमचंद को कभी अपना बेटा नहीं समझा। इस प्रकार प्रेमचंद को अपने बचपन से ही बहुत कठिनाइयों एवं संघर्षों का सामना करना पड़ा था। जैसे जैसे प्रेमचंद बड़े होते गए, वैसे ही समय के साथ उनका ध्यान हिंदी साहित्य और हिंदी भाषा की तरफ और बढ़ता चला गया। शुरुआत में मुंशी प्रेमचंद जी ने छोटे-छोटे उपन्यास पढ़ने चालू किए। उनकी इस पढ़ने की रुचि एवं लगन के कारण एक थोक पुस्तक व्यापारी के यहाँ वो नौकरी करने लगे और खाली समय में वे वहाँ पर पुस्तकें पढ़ना पसंद करते थे। मुंशी प्रेमचंद का वैवाहिक जीवन। मुंशी प्रेमचंद का बचपन बहुत ही कठिनाइयों एवं संघर्षों के साथ गुजरा था। जब प्रेमचंद 15 वर्ष के थे तब उनके सौतेले नाना ने उनकी शादी करवा दी थी। यह शादी प्रेमचंद की मर्जी के खिलाफ उनके नाना ने करवा दी थी।
वह लड़की स्वभाव से बहुत ही झगड़ालू प्रवृत्ति की थी। मुंशी प्रेमचंद की शादी के एक साल बाद उनके पिताजी का देहांत हो गया था। उसके बाद घर की पूरी जिम्मेदारी प्रेमचंद के कंधों पर आ गई थी। इस विकट विपत्ति के कारण प्रेमचंद को अपने घर की कुछ बहुमूल्य कीमती चीज़ों को बेचकर कुछ समय के लिए घर चलाना पड़ा था। उन्होंने पैसों की कमी के कारण अपना कोट एवं किताबें भी बेच दी थी। पिताजी के देहांत के कुछ समय बाद प्रेमचंद ने अपनी पहली पत्नी से तलाक ले लिया और उसके बाद 1906 में दूसरी शादी कर ली थी। उनकी दूसरी पत्नी का नाम शिवरानी देवी था। शिवरानी देवी के तीन बच्चे थे, जिनका नाम श्रीपत राय, अमृत राय और कमला था। शिवरानी देवी के पिता एक जमींदार थे, जो फतेहपुर के पास एक छोटे गांव में रहते थे। प्रेमचंद की प्रारंभिक शिक्षा। मुंशी प्रेमचंद की शुरुआती शिक्षा सात साल की उम्र से अपने ही गांव लमही के एक छोटे से मदरसे में हुई थी। हिंदी एवं उर्दू भाषा के साथ साथ प्रेमचंद जी ने अंग्रेजी भाषा का ज्ञान अर्जित किया था। बचपन से ही प्रेमचंद जी को पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। प्रेमचंद जी जब तेरह वर्ष के थे तब उन्होंने उर्दू के बहुत ही मशहूर रचनाकारों के उपन्यास भी पढ़े। धीरे धीरे स्वयं के प्रयासों एवं बलबूते के दम पर प्रेमचंद जी ने अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाया और आगे स्नातक की पढ़ाई के लिए उन्होंने बनारस के एक कॉलेज में दाखिला ले लिया। पैसों की कमी के कारण प्रेमचंद जी को अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी और 1919 में फिर से अध्ययन कर अपनी बीए की डिग्री प्राप्त की। प्रेमचंद जी की प्रमुख रचनाएं। प्रेमचंद जी द्वारा रचित अनेकों रचनाओं को हिंदी साहित्य में एक विशेष दर्जा प्राप्त है। प्रेमचंद जी ने हिंदी साहित्य के क्षेत्र में लेख, नाटक, कहानी, उपन्यास, समीक्षा, संस्मरण लगभग इन सभी क्षेत्रों में एक अलग ही पहचान प्राप्त की है। इसी वजह से उन्हें उपन्यास सम्राट के नाम से भी हिंदी साहित्य में जाना जाता है। प्रेमचंद जी बचपन से ही अनेक रचनाएं एवं उपन्यास पढ़ते आ रहे थे और उन्होंने खुद भी अनेक रचनाएं लिखी हैं।
प्रेमचंद की कुछ प्रमुख रचनाएं जैसे कि गोदान, गवन, रंगभूमि, कायाकल्प, सेवा सदन, मानसरोवर उनकी श्रेष्ठ रचनाएं हैं। मानसरोवर कहानी को आठ अलग-अलग खंडों में संकलित किया गया है। कफन प्रेमचंद जी द्वारा लिखी गई उनकी अंतिम कहानी है। प्रेमचंद को मिले पुरस्कार एवं सम्मान। पहला, प्रेमचंद घर के नाम से प्रेमचंद जी की दूसरी पत्नी शिवरानी देवी ने एक जीवनी लिखी है। दूसरा, मुंशी प्रेमचंद के नाम का तीस पैसे मूल का डाक टिकट भारतीय डाक विभाग द्वारा जारी किया गया है। तीसरा, बचपन में प्रेमचंद गोरखपुर के जिस स्कूल में पढ़ते थे वहीं पर प्रेमचंद की याद में प्रेमचंद साहित्य संस्थान की स्थापना की गई है। मुंशी प्रेमचंद की मृत्यु 1936 के बाद से मुंशी प्रेमचंद का स्वास्थ्य खराब रहने लगा और पैसों की कमी के कारण उनका इलाज ठीक से नहीं हो पाया। उनका निधन 8 अक्टूबर 1936 को उनके गांव वाराणसी में उनको एक भयंकर बीमारी हो जाने के कारण हो गया था। इस बीमारी के कारण उनका आखिरी उपन्यास मंगलसूत्र भी पूरा नहीं लिख पाया था, जिसे उनके पुत्र अमृत द्वारा पूरा लिखा गया एवं प्रकाशित किया गया। प्रेमचंद एक अच्छे उपन्यासकार थे। वे हिंदी साहित्य में अपनी एक अलग छवि छोड़ कर गए हैं। उनकी सरल एवं सहज भाषा के कारण ही लोग उन्हें आज तक जानते हैं। उम्मीद है इस वीडियो से आपको प्रेमचंद जी के जीवन परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त हो गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।